हलो फ्रेंज आज मैं इस पिंडन को बना कर दिखाऊंगा फ्रेंज ये 27 गेज का तार है ये देखें फ्रेंज डेर इंच तार लेना होगा डेर इंच तार 27 गेज का तार फ्रेंज देखें किस तरह एस डिजाइन कर रहा हूं ARM Dizign कर रहा हूँ MANGO Dizign कर रहा हूँ देखिए Friends इसे तरह नए नए वीडियो पाने के लिए चलन को सस्क्राइब करे और मेरा 400 के आसवाद वीडियो हो गया है इस वीडियो को देखने के बाद सबी वीडियो देखना फ्रेंज मैंने बिलकुल नए लोगों के लिए एक कोस शुरू क्या है बिगनर क्लास शुरू क्या है प्रेलिस्ट पे है देखेगा एकदम फ्री में फ्री में एकदम अगर आप कुछ भी नहीं जानते हो तो उस वीडियो को देख कर सीख सकते हो सब कुछ बिगनर से लेकर एडवन्स तक फ्रेंज धीरे धीरे इसको कर रहा हूँ देखे इस तरह करना होगा और सेम टू सेम करना होगा दोनों ये देखे फिर इस तरह सेम टू सेम दोनों करना होगा ये देखे इस तरह डीजान कर रहा हूँ करने के बाद सोल्डरिंग करना होगा ये देखे इस तरह डिजन होगा उसके बाद सोल्डरिंग कर रहा हूँ ये सुआगा का जल है फ्रेंज छोटा छोटा केडियम काट कर सोल्डरिंग करना होगा इस तरह इस तरह देखे अगर उच नीच हो जाए तो इस तरह चीम्टे से बीठाना होगा उसके बाद केडियम से सोल्डरिंग करना होगा इस तरह करना हुआ प्रिंस में लेंग्वेज बिंगुल है बाकी वीडियो में देखकर समझ जाओ यह देखे फेंस सोल्डरिंग हो गया सोल्डरिंग करन के बाद इसको चाटना परेगा यह देखे फेंस इसको चाट रहाओ कातनी से कातनी कैसे पकरते है पिछला वीडियो में मैंने दिखाए है उस तरह कातनी पकरते है नहीं तो नहीं काटेगा यह देखे फेंस इसके बाद टोपना से गिसना होगा यह देखे टोपना टोपना से इस तरह गिसना होगा तभी ओबलिंग डिजाइन होगा यह देखे फेंस इस तरह डिजाइन होगा किसने के बाद काले मूम पर डीजाइन कर रहा हूँ देखिए यह देखिए यह काटाई पीस है यह मेसिन में काटाई होता है और डीजाइन करने के बाद प्लास्टर देना होगा यह देखिए प्रेंट्स डीजाइन हो गया उसके बाद प्लास्टर देना होगा यह देखिए करना होगा लाल कर लाल करना होगा छो सोर सोल अनिंग करने के बाद नीचे पोधि प्रेस रिंग लगाकर सोलेनी करने के बाद इसको पॉलिस करना होगा चिलाई करना होगा ये देखे फेंस त्यार हो गया दोस्तो वीडियो देखने के लिए बहुत बद धने बाद थैंक्स फर वाचिंग हसते रहिए मुस्कुराते रहिए आपका दिन सुबो थैंक्यो